नमस्कार दोस्तों, मैं आलोक सिंह आपका अपने YouTube channel gyangangaalok पर हार्दिक स्वागत करता हूं। मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि यदि आपके कार्यालय में किसी कार्मिक को ACP का लाभ मिला है तो आप PAYMANAGER पर उसकी डिटेल में क्या बदलाव करेंगे और किन-किन दस्तावेजों की आपको आवश्यकता होगी, ये संपूर्ण प्रक्रिया हम इस वीडियो में जानेंगे। यदि आपने इससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिल सके। चलिए वीडियो को प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले आपको PAYMANAGER लॉगिन पर आईडी, पासवर्ड और कैप्चा कोड डालकर लॉगिन करना है। फिर चेकबॉक्स पर क्लिक करना है और टेक टू मेन साइट पर जाना है। यहाँ आकर आपको ऑथराइजेशन टैब में सबसे पहले Employee डिटेल updation के ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। यहाँ आपको नीचे से दूसरे नंबर पर मिलेगा Employee पे डिटेल updation, इसे सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर सिलेक्शन बाई में आपको दो ऑप्शन मिलेंगे। बिल नेम के अनुसार आप सेलेक्ट कर सकते हैं कर्मचारी को, या उसको सर्च कर सकते हैं उसकी Employee आईडी से, नेम से, बेल्ट नंबर से या बैंक अकाउंट नंबर से। हम बाई सर्च पर क्लिक करते हैं। यहाँ बाई Employee आईडी नहीं सर्च करेंगे, हम बाई नेम से सर्च करेंगे। बाई नेम सेलेक्ट कर लिया और यहाँ आपको ऑप्शन मिलता है उस कर्मचारी के नेम के इनिशियल लेटर्स को डालने के लिए। जैसे ही आप इनिशियल लेटर डालेंगे, उस इनिशियल लेटर से प्रारंभ होने वाले सभी नाम आपको दिखाई देने लग जाएंगे। उसमें से जिस कर्मचारी को आपको ACP का लाभ देना है उसे आप सेलेक्ट कर लें। सेलेक्ट करने के बाद में आपको साइड में ये नीले रंग का नाम दिखाई देगा, उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो उस कर्मचारी की डिटेल यहाँ पर प्रदर्शित होने लग जाएगी। यहाँ पर कर्मचारी की पे डिटेल में आप चेंज क्यों कर रहे हैं उस कारण को सेलेक्ट करना है फिक्सेशन में से, कि ACP के कारण से कर रहे हैं, प्रमोशन के कारण से कर रहे हैं, या एडवांस इंक्रीमेंट के कारण कर रहे हैं, या अदर रीजन के कारण से कर रहे हैं। हम यहाँ पर ACP के कारण से कर रहे हैं, इसलिए ACP सेलेक्ट करेंगे। यहाँ आपको दिखाई देती है sanction and promotion date. Sanction and promotion date यानी जिस तिथि से ACP सैंक्शन की गई है वो आपको ऑर्डर में मिल जाएगी। मैं इस कर्मचारी का ऑर्डर दिखाता हूँ आपको। ये देखिए, 1 जनवरी 2020 से इनको एल बारह से एल तेरह का लाभ दिया गया है। तो यहाँ उस डेट की एंट्री हमें करनी है।
जनवरी माह सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पर ये हमने एंट्री कर दी। इसके बाद आपसे पूछता है इफेक्टिव डेट। इफेक्टिव डेट में वही डेट आएगी जब से आपको ACP सैंक्शन का वास्तविक लाभ मिला है। कई बार क्या होता है, कर्मचारी मध्याह्न पश्चात ज्वाइन करता है किसी दिनांक को और वेतन का लाभ उसको अगले दिन से मिलता है, तो यहाँ पर ये दोनों डेट अलग-अलग हो सकती हैं उस समय। लेकिन जब आपको वेतन का लाभ भी उसी दिन से मिला है और ACP सैंक्शन भी उसी डेट से हुई है तो दोनों डेट सेम रहेंगी। मैं आपको वो केस भी दिखाऊंगा अभी। तो यहाँ पर इस इनके केस में दोनों डेट सेम है, सैंक्शन डेट और इफेक्टिव डेट, दोनों में एक ही एंट्री करनी है, यानी 1 जनवरी 2020 डाल दिया हमने। अब यहाँ पर आपको एग्जिस्टिंग पे कमीशन इनका दिखाई देने लग जाएगा कि ये सेवन पे कमीशन के कर्मचारी हैं, एल ट्वेल्व के कर्मचारी हैं। वर्तमान में जो ये वेतन आहरित कर रहे हैं वो पैंसठ हज़ार कर रहे हैं। नीचे आपको मिलता है न्यू पे कमीशन, तो सेवन्थ में ही है ये न्यू पे स्केल। अब एल बारह से ACP जब लगेगा तो एल तेरह सेलेक्ट करना पड़ेगा, तो एल तेरह हमने सेलेक्ट कर लिया। जैसे ही आप एल तेरह सेलेक्ट करेंगे तो एल तेरह की जो इनिशियल स्टेज है वो यहाँ पर आ जाएगी, वो आपको चेंज करनी है यहाँ पर। इसके लिए फिर आप ऑर्डर में उसको उनको देखें, यदि आपने ऑफिस ऑर्डर बनाया है तो, तो ऑफिस ऑर्डर में आप देख रहे हैं कि 1 जुलाई 2021 को इनको सड़सठ हज़ार दो सौ का लाभ दे है। सड़सठ हज़ार दो सौ इनकी बेसिक हो जाएगी। फिर नीचे ऑप्शन मिलता है डीपी का और ग्रेड पे का, इस पे आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पर आपको चूज फाइल में से वो फाइल पीडीएफ के रूप में अपलोड करनी है जो ACP सैंक्शन के लिए कार्यालय से आपके जो जिन्होंने ACP सैंक्शन की है उस कार्यालय से जो ऑर्डर निकला है उसकी कॉपी, और आपके ऑफिस से जो ACP निर्धारित की गई है सर्विस बुक में एंट्री करने के बाद उसकी कॉपी, दोनों को पीडीएफ बनाकर आपको यहाँ पर अपलोड करना है। ये हमने यहाँ पर अपलोड किया, अपलोड करते ही वो फाइल आपको यहाँ प्रदर्शित होने लग जाएगी। उसके बाद अपडेट बटन पर आपको क्लिक कर देना है। आप ध्यानपूर्वक देख लें कि एल बारह से एल तेरह में आ गए। पैंसठ हज़ार इनकी बेसिक थी, अब सड़सठ हज़ार दो सौ हो गई है। और अपडेट डिटेल पर जब क्लिक करेंगे अपडेट डिटेल पर जब क्लिक करेंगे तो आपको इस प्रकार से मैसेज मिलेगा, रिकॉर्ड अपडेटेड सक्सेसफुली का। ओके के बटन को प्रेस कर देंगे। ओके के बटन को प्रेस करने के बाद आप मास्टर में जाएंगे और Employee पे डिटेल को चेक करेंगे कि इनकी बेसिक पैंसठ हज़ार दो सौ हुई अथवा नहीं। मास्टर में गए हम। मास्टर में जाने के बाद उस कर्मचारी का नाम सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पर आने के बाद पे एंड बैंक डिटेल पर क्लिक करेंगे। पे एंड बैंक डिटेल पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर उनकी बेसिक सड़सठ हज़ार दो सौ यानी पैंसठ हज़ार से सड़सठ हज़ार दो सौ पर हो चुकी है। इसका मतलब आप ACP सफलतापूर्वक आपने Paymanager पर लगा दी है। तो ये थी उन कर्मचारियों की जिनकी सैंक्शन डेट और इफेक्टिव डेट सेम होती है। अब मैं आपको सैंक्शन और इफेक्टिव डेट अलग-अलग हो उस केस को भी समझाता हूँ। यहाँ आपको मेरे कर्मचारी का नाम दिखाई देगा। इस केस को आप देखिए, यहाँ पर जो इनकी नियुक्ति तिथि है वो सात एक दो हज़ार तेरह, तो इनको ACP भी नौ साल बाद में सात तारीख को ही मिलनी चाहिए थी, लेकिन इन्होंने मध्यांतर पश्चात कार्यग्रहण किया, इसलिए ACP का लाभ जो है आठ एक बाईस से दिया गया है। और यदि मध्यांतर पूर्व करते तो ये आठ की जगह सात एक बाईस होना चाहिए था। तो इस केस के अंदर ACP की जो सैंक्शन डेट है वो तो हो गई सात और इफेक्टिव डेट हो गई आठ। आप इसको कैसे अपडेट करेंगे, चलिए वो देखते हैं हम। ऑथराइजेशन में जाना है, Employee पे डिटेल updation पर जाना है और पे डिटेल अपडेट पर क्लिक करना है। यहाँ वही search option by search name से सर्च करते हैं। यहाँ पर जैसे इनिशियल लेटर लिखेंगे उस कर्मचारी या उस नाम, उस अक्षर से संबंधित सभी नाम आपको प्रदर्शित होने लग जाएंगे। यहाँ पर एक ही कर्मचारी प्रदर्शित हो रहा है, इसका मतलब इस अल्फाबेट से केवल यहाँ पर एक ही कर्मचारी है। यहाँ से इनको सेलेक्ट कर लेंगे, ACP सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर आपको वो डेट डालनी है जब से वास्तव में ACP ड्यू हो गई है, सैंक्शन डेट और इफेक्टिव डेट यानी कब से इसका लाभ मिला है, वास्तविक लाभ कब से मिला है वो यहाँ पर डाल देंगे। तो अब मैंने अभी आपको ऑर्डर में दिखाया था, ये देखिए, सैंक्शन डेट आ जाएगी यहाँ पर सात एक बाईस और इफेक्टिव डेट हो गई आठ एक बाईस। तो जनवरी महीना सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पर आठ एक बाईस कर देंगे। इसके बाद में आपको यहाँ पर इनकी पे स्केल ग्यारह दिखाई देगी। अब पे स्केल जो है वो उनकी बारह करनी है तो बारह सेलेक्ट कर लेंगे। बारह का इनिशियल यहाँ पर आ जाएगा, लेकिन वर्तमान में इनको जो लाभदेय है वो किस बेसिक का है वो आपको आपके ऑफिस ऑर्डर से पता चलेगा। आइए मैं आपको ऑफिस ऑर्डर भी दिखा देता हूँ इनका। इनके ऑफिस ऑर्डर में जो दिखा रखा है कि इनको एल बारह में आठ एक बाईस को सैंतालीस हज़ार की बेसिक पर फिक्स किया जाएगा। तो ये हम यहाँ पर इंसर्ट कर देते हैं सैंतालीस हज़ार। उसके बाद चूज फाइल में से जो पीडीएफ हमने बनाई है वो पीडीएफ यहाँ पर अपलोड करनी है और अपडेट बटन को हमें क्लिक कर देना है। रिकॉर्ड अपडेटेड सक्सेसफुली, इनका भी हम मास्टर में जाके डिटेल देखेंगे कि सैंतालीस हज़ार बेसिक में परिवर्तन हुआ अथवा नहीं। कर्मचारी को मास्टर की लिस्ट में सेलेक्ट कर लेंगे। कर्मचारी को सेलेक्ट करने के बाद पे एंड बैंक डिटेल पर जाएंगे तो आप देख रहे हैं यहाँ पर सैंतालीस हज़ार इनकी बेसिक अपडेट हो चुकी है, इनको ACP PAYMANAGER पर लगा दी गई है। तो ये थी संपूर्ण प्रक्रिया कि आप जब आपके कार्यालय में किसी कार्मिक को ACP का लाभ मिलता है तो आप उसकी पे डिटेल को अपडेट कैसे करेंगे। आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी से आप लाभान्वित होंगे। इसी प्रकार के वीडियो मैं लाता रहता हूँ। मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद।